Hello guys, welcome to Pargati Idea. आज हम क्लास नाइन्थ के Economics के चैप्टर सेकंड को करेंगे, जिसका नाम है पीपल एज रिसोर्स। इस चैप्टर में हम क्या-क्या स्टडी करने वाले हैं, what we are going to study in this chapter. First of all हम स्टडी करेंगे कि कैसे ह्यूमन जो है वो एज ए रिसोर्स जो है वर्क कर सकता है, पीपल को हम रिसोर्स के रूप में कैसे रिफॉर्म कर सकते हैं, कैसे कंट्री की डेवलपमेंट के लिए जो है पीपल्स को एज ए रिसोर्स जो है हम यूज कर सकते हैं। इससे पहले जो हमने स्टोरी ऑफ विलेज, विलेज पालमपुर किया था तो उसमें यही बताया गया था, जो प्रोडक्शन के चार फैक्टर्स बताए थे, फोर फैक्टर्स बताए थे, तो उसमें से एक फैक्टर जो मेन फैक्टर था वो क्या था कि human as a, human resource जो है, ह्यूमन कैपिटल जिसको बोला गया था, वो यूज किया गया था। ठीक है, तो इसके बाद जो है इस चैप्टर में हम क्या करेंगे, स्टोरी ऑफ सकल एंड, अ, विकास विलास। ठीक है, सकाल और विलास की जो है स्टोरी को करेंगे कि उन, उन कैसे क्या क्या सर्कमस्टांसेस थे उनकी स्टोरी के। फिर उसके बाद हम करेंगे कि Economic एक्टिविटीज़ किस तरह से होती हैं बाय मैन एंड वुमेन। ठीक है, फिर नेक्स्ट आता है कि क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन, यानी कि पॉपुलेशन की क्वालिटी किस तरह से डिपेंड करेगी, क्या उसमें क्या कौन कौन से फीचर्स आएँगे, एजुकेशन एंड हेल्थ। और नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा वो होगा अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक है, और उसके बाद फिर एक स्टोरी है और उसके बाद फिर कंक्लूजन। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। These are major points which are discussed in this chapter. ठीक है, story of Sakal and Vilas, economic activities by man and women, quality of population and unemployment. Okay, next in introduction, introduction में हम सिर्फ क्या करेंगे, आज हम ये करेंगे कि ह्यूमन कैपिटल जो है वो किस तरह से जो है प्रोडक्शन को इंक्रीज करने में हमारी हेल्प आउट करती है, इसको जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट क्या आता है कि human capital is a main factor of production factor. ये हम बता चुके हैं कि पालमपुर विलेज की जो स्टोरी हमने रीड की थी फर्स्ट चैप्टर में, तो उसमें क्या बताया गया था कि प्रोडक्शन के जो चार फैक्टर्स है और उसमें से मेजर फैक्टर क्या था कि ह्यूमन कैपिटल था, कि ह्यूमन कैपिटल जो है वो बाकी जितने भी जो अदर फैक्टर्स होते हैं उनको कंबाइन करके किस तरह से यूजफुल बनाता है और किस तरह से प्रोडक्शन को जो है इंक्रीज करने में हेल्प आउट करता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट आता है कि population in becomes as an asset for the economy of a country rather than a liability. अब ये क्या कहता है कि जो पॉपुलेशन है वो किस तरह से, वो पॉपुलेशन जो है अगर वो प्रोडक्टिव होगी या पॉपुलेशन जो है वो एजुकेटेड होगी या गुड हेल्थ की जो है आगे हम पढ़ेंगे कि किस तरह से गुड हेल्थ और, और एजुकेशन प्रोवाइडेड जो पॉपुलेशन होती है वो किस तरह से यूज़फुल होती है या असेस्ट हम जिसे कहते हैं यूजफुल होती है इकोनॉमी को डेवलप करने में किसी भी कंट्री की। ठीक है, rather than the liability. Liability यहाँ पर दो वर्ड्स यूज होते हैं, असेस्ट एंड लाइबिलिटी। असेस्ट क्या होता है, इसको हम यूजफुल बोल सकते हैं एक सिंगल वर्ड में, और वैसे बोल सकते हैं कि ए पर्सन और a thing that is useful to somebody और समथिंग, यानी कि अब यहाँ पर समथिंग और समबडी क्या आएगा कि फॉर प्रोडक्शन और इंक्रीजिंग, या फिर हम कह सकते हैं कि फॉर कंट्री डेवलपमेंट। ओके, तो जो पर्सन है या पॉपुलेशन है वो किस तरह से यूजफुल हो सकती है कंट्री की प्रोडक्शन को इंक्रीजिंग करने या कंट्री की डेवलपमेंट के लिए। ओके, नेक्स्ट आता है लाइबिलिटी। लाइबिलिटी का जो वर्ड है उसका सिंगल मीनिंग क्या आएगा कि एक तरह से हम कह सकते हैं कि बर्डन। ओके, नेक्स्ट हम कह सकते हैं कि cause of a lot of problems या फिर cost a lot of money, यानी कि रीजन बन जाता है प्रॉब्लम्स का, प्रॉब्लम्स का। जिस तरह से इंडिया में क्या है कि अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है तो वो क्या है, वो एक तरह से जो है क्यूज बना हुआ है, रीजन बना हुआ है लाइबिलिटी का, ठीक है। और नेक्स्ट जो है cost of a lot of money, यानी कि जो अब ये कहते हैं कि जो एजुकेटेड जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो किस तरह से, वो क्या है, वो एक तरह से जो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट है वो एक तरह से cost of lot of money है, ठीक है, मतलब कि बहुत ज़्यादा पैसे की बर्बादी, ठीक है। तो इसको हम इस, इस उसमें कह सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कि population becomes human capital when there is investment made in form of education, training and good health, ठीक है। तो इस चैप्टर को हम जब पढ़ेंगे तो इस फर्स्ट जो पैराग्राफ उसमें यही आता है कि जो पॉपुलेशन है वो किस तरह से ह्यूमन कैपिटल बन जाती है और किस तरह से फिर वो जो है इन्वेस्टमेंट बना, इन्वेस्टमेंट में जो है बाकी जो फॉर्म्स है किसकी हेल्प से एजुकेशन, ट्रेनिंग और गुड हेल्थ जो है उसके जो फीचर्स है उनको डेवलप करके वो किस तरह से जो बाकी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उसमें जो है इंक्रीजिंग करवाती है, उन, उनके साथ कंबाइन होके एज ए जो है प्रोडक्शन की इंक्रीजिंग में हेल्प आउट करती है, ठीक है। तो ह्यूमन एज रिसोर्स, अब हम ये कहते हैं कि भी ह्यूमन जो ह्यूमन कैपिटल जो हम वर्ड बार बार यूज़ कर रहे हैं उसका मीनिंग क्या होगा। ह्यूमन जो है हम उसको एक एज ए रिसोर्स जो है किस तरह से वर्क कर सकते हैं, किस तरह से एक प्रोडक्शन का फैक्टर जो है उसको मान सकते हैं। कैसे कि human is that only factor of production which have the knowledge to make useful other factors of production like land and capital. तो लैंड एंड कैपिटल्स जो है या फिक्स्ड कैपिटल जो जिसको हम बोल सकते हैं वो क्या है कि वो जो है उनको प्रोडक्शन के ये फैक्टर्स हैं, इनको हम एक साथ करके और उनको जो है यूज़फुल वर्क में बढ़ा के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। तो उसके लिए जिस नॉलेज की ज़रूरत होती है वो नॉलेज किसके पास होगी, ह्यूमन के पास होगी, ओके। तो ह्यूमन जो है वो एक एज ए रिसोर्स वहाँ पर वर्क करेगा। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है investment in human capital yield a return just like investment in physical capital. अब इसके कहने का मतलब ये है कि जब ह्यूमन कैपिटल में हम जिस तरह से इन्वेस्ट कर सकते हैं वो इसी तरह से जो है इन्वेस्टमेंट जो है हमें रिटर्न्स प्रोवाइड करेगी जिस तरह से हम किसी फिजिकल कैपिटल पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल फिजिकल कैपिटल क्या होगी, लैंड होगी। लैंड पे हम जो है रिसोर्सेज का यूज़ करके जैसे मॉडर्न जो प्रोडक्शन की जो मेथड है वो यूज़ करते हैं, तो लैंड पे जो है हम फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स और मशीन्स वगैरह टूल्स की हेल्प से जो है लैंड पे जो है क्रॉपिंग करते हैं या प्रोडक्शन जो है करते हैं, तो वो प्रोडक्शन इंक्रीज़ होता है, ठीक है। यानी कि वहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट करते हैं मशीन्स का, टूल्स का और जो है फर्टिलाइज़र, पेस्टिलाइजर, इनके ऊपर जो है क्या ये, ये हमारी इन्वेस्टमेंट होगी और इसी इन्वेस्ट का जो है रिजल्ट में क्या आता है कि जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज़ हो जाता है। उसी तरह से अगर हम ह्यूमन कैपिटल जो है ह्यूमन के ऊपर जो है हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो क्या है, वो हमें रिटर्न में जो है प्रोडक्शन इंक्रीज करके देगा। प्रोडक्शन इंक्रीज कैसे देगा? एक नेक्स्ट पॉइंट आता है डेवलप्ड ह्यूमन रिसोर्स, ठीक है। तो इस वर्ड को समझिए। अब वो इन्वेस्टमेंट जो है वो इन्वेस्टमेंट किस तरह से हो सकती है, हम उसको हायर एजुकेशन प्रोवाइड करें, गुड हेल्थ प्रोवाइड करें और ट्रेनिंग प्रोवाइड करें। जो हमने फर्स्ट जो नेक्स्ट लास्ट जो लाइन थी उसमें किया था कि उसको ट्रेनिंग, एजुकेशन और जो है स्किल डेवलपमेंट जो है वो दे और गुड हेल्थ प्रोवाइड करे, तो वो हमारी इन्वेस्टमेंट होगी, ठीक है। और उस, इस इन्वेस्टमेंट के रिजल्ट में वो हमें रिटर्न में क्या वापस करेगा, वो हमें प्रोडक्शन जो है इंक्रीज करेगा, डेवलपमेंट करेगा हमारी कंट्री में, ठीक है। तो वो चीज़ें जो है यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के रिटर्न में आएगी, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है कि डेवलप्ड ह्यूमन रिसोर्स, ठीक है। तो higher income, advantage of society, superior to other resources, land capital, physical capital extra, ठीक है। तो ये कहता है कि जो ह्यूमन रिसोर्स है वो एक डेवलप्ड रिसोर्स के रूप में आता है। किस तरह से कि उसके ऊपर जो है अगर हम उसकी जो है इनकम क्या होती है, रिजल्ट में जो बताया था कि हायर इनकम होगी उसकी, ठीक है। सोसाइटी के लिए एडवांटेज होगा क्योंकि सोसाइटी में अगर पढ़े लिखे लोग होंगे तो वो जो है सोसाइटी का जो है एनवायरनमेंट है वो भी चेंज होगा, सुपीरियर होगा बाकी जो रिसोर्सेज हैं उनसे भी। फिजिकल लैंड और कैपिटल, जो फिजिकल कैपिटल है या लैंड है उसके उनका जो यूज़ है वो कौन कर सकता है, वो ह्यूमन ही तो कर सकता है। ह्यूमन नॉलेज होगी तभी तो हम उसका जो है उन रिसोर्सेज को जो है कंबाइन करके प्रोडक्शन को इंक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम डेवलप्ड ह्यूमन रिसोर्स बोलेंगे। नेक्स्ट आता है पॉपुलेशन is equal to क्या होगा, एसेट और जो है लाइबिलिटी। अब जो पॉपुलेशन है वो दो तरह से जो है हमारी डिस्क्राइब कर सकते हैं। एसेट में वो हम बता सकें, बता चुके हैं कि क्या होता है कि पर्सन और thing that is useful for something और समबडी, ठीक है। यानी कि कंट्री के डेवलपमेंट के लिए जो अगर ह्यूमन को हम जो है यूजफुल करेंगे तो उसको एजुकेशन और ट्रेनिंग और स्किल जो है देना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। लाइबिलिटी क्या है कि भी हम उसको जो है वो जो है ह्यूमन जो है हमारे ऊपर जो है एक तो वो ह्यूमन जो है हमारे प्रोडक्शन का जो है इंक्रीजिंग प्रोडक्शन का जो सोर्स बन सकता है। सेकंड क्या है कि लाइबिलिटी में क्या है कि वो हमारे ऊपर बर्डन बन सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल आते हैं ग्रीन रिवोल्यूशन और IT revolution का। अब हम ये कह सकते हैं कि जो ग्रीन रिवोल्यूशन है वो उसी तरह से जो है IT revolution में भी चेंज हुआ था या उसी तरह से वो रिवोल्यूशन जो है वो भी था। ग्रीन रिवोल्यूशन में क्या था कि फिजिकल कैपिटल्स की जो है रिवोल्यूशन थी, वहाँ पर फिजिकल कैपिटल कैपिटल के उससे जो है प्रोडक्शन को इंक्रीज़ किया गया था, ठीक है। यहाँ पर जो IT revolution में हम क्या कर सकते हैं कि ह्यूमन की नॉलेज को इंक्रीज करके या इन्वेस्टमेंट करके जो है वहाँ पर जो है प्रोडक्शन को बढ़ाया गया था, ठीक है। अब यही आता है कि ये, ये इसमें डिस्क्राइब किया कि इन ग्रीन रिवॉल्यूशन इन्वेस्टमेंट कहाँ पे की, लैंड पे की, और जो है मेथड से जो है इरिगेशन किया, केमिकल फर्टिलाइजर्स किए, एच आई वी सीड्स का यूज किया, मशीनरी का यूज किया, मतलब कि मॉडर्न जो एग्रीकल्चर मेथड थे, प्रोडक्शन मेथड थे, उनका यूज करके लैंड पे जो है हमने प्रोडक्शन को इंक्रीज किया। रिजल्ट में क्या आया, प्रोडक्शन जो है इंक्रीज हो गया।
इसी तरह से IT revolution में क्या किया, IT revolution में किया कि इन्वेस्टमेंट की हमने ह्यूमन के ऊपर, उसको एजुकेशन दी, हेल्थ दी और स्किल डेवलपमेंट यानी ट्रेनिंग एक्स्ट्रा ये चीज़ें प्रोवाइड की, ठीक है। तो रिटर्न में या रिजल्ट में हमें क्या मिला, नॉलेज प्रोडक्शन मिली, यानी कि नॉलेज मिली हमें प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए, ठीक है। आउटपुट में हमारे पास क्या आया, आउटपुट में हमारे पास आया कि जो सॉफ्टवेयर है वो प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज हुई और आ, उसकी वजह से जो है आ, हम जो है अपने प्रोडक्शन को इतना बढ़ा पाए हैं कि हम जो है फॉरेन कंट्रीज़ में हमारे सॉफ्टवेयर जो हैं वो सेल किए जाते हैं। ओके, चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट क्लास में।